सो हेलो एवरीवन, बात करेंगे आज Ashoka Buildcon लिमिटेड के बारे में। इस शेयर को लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है, बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है। सो कल इस शेयर में अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है या कुछ दिनों में ये शेयर अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है। सो बताऊंगी इस वीडियो में क्या वो न्यूज़ है एंड क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। चलिए पहले हम न्यूज़ पर चलते हैं डायरेक्टली। सो यहाँ पर गाइज आप देखेंगे पहले तो यहाँ पर दो न्यूज़ है आज आ रखी है जो दो अक्टूबर को। तो आप देखेंगे यहाँ पर एक आई थी दस बजकर बत्तीस मिनट पर और एक आई थी दस बजकर पच्चीस मिनट पर। सो ये दो न्यूज़ आई है, दोनों में ही यहाँ पर देखेंगे आप Ashoka Buildcon को लेकर यहाँ पर जो न्यूज़ आई है, इनको एक प्रोजेक्ट मिला है जिसका कॉन्ट्रैक्ट इनको मिला है। तो कॉन्ट्रैक्ट की जो वैल्यू है 288 करोड़ एंड 975 करोड़ है। ऑल टोटल मतलब यहाँ पर ये 1260 करोड़ के अराउंड समथिंग कह सकते हैं हम। ये तो पहला कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। यहीं पे आप सेकंड कॉन्ट्रैक्ट देखेंगे Ashoka Buildcon का, तो ये देखेंगे आप 474 करोड़ का है। तो ये मतलब पहले वाली न्यूज़ है, ठीक है। तो ऑल टोटल इनको आज दो कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं। सो काफ़ी अच्छा यहाँ पर वैल्यूएशन है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर अमाउंट है। तो ऐसे में इस शेयर में तेज़ी देखने को मिल सकती है, बताऊंगी आगे। पहले हम चेक कर लेते हैं क्या क्या इसके प्रीवियस रिटर्न्स रहे हैं। कल तो आप देखेंगे मंडे को यहाँ पर, कल मंडे को नहीं मतलब कल एक तारीख को यहाँ पर तेज़ी देखने को ही मिली थी। बाकी हम बात करेंगे फाइव डेज़ में। सो फाइव डेज़ में आप देखेंगे यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न्स इस शेयर के रहे हैं। आगे वन मंथ में देखा जाए सो टू परसेंट इसके पॉजिटिव रिटर्न्स है, मतलब इतने खास रिटर्न्स नहीं दिए इसने। पास्ट सिक्स मंथ में फोर्टी वन परसेंट ऑलमोस्ट इसके पॉजिटिव रिटर्न्स रहे हैं। रिटर्न्स मतलब ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं शेयर के। ईयर टू डेट में भी, वन ईयर में भी वैसे सही रिटर्न्स है, ninety five percent, ninety six percent almost. Five years में ठीक ठाक है रिटर्न्स एंड ऑल टाइम में भी रिटर्न्स मतलब ठीक ठाक ही है, ज़्यादा खास अभी नज़र नहीं आ रहे हैं। इन फ्यूचर अच्छे रिटर्न्स दिला सकता है, वैसे तो ऑलरेडी रिटर्न्स ठीक ठाक ही दे रहा है, बट देखते हैं जिस हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है सो कहाँ तक ये दौड़ सकता है, कहाँ तक ये जा सकता है। रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं पहले। सो यहाँ पे 246 के अराउंड ये आपको एक रेजिस्टेंस दिखा सकता है और इसके अबव ये आपको 250, 255 एंड मैक्स 263 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में, न्यूज़ के चलते यहाँ पे may be gap up opening हो सकती है, पॉसिबिलिटी है। एंड सपोर्ट लेवल की बात करें हम यहाँ पर, सो 227 इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है 227 के अराउंड, और इसके डाउन जाता है then 218 rupees के अराउंड, 18-19 रुपीज़ के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है। सो न्यूज़ के चलते यहाँ पर may be gap up opening हो सकती है या अपट्रेंड मूवमेंट ये दिखा सकता है।
मैं ओनली बस आपको एजुकेशनल पर्पज़ से ये बता रही हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस, बाकी आप लोग अपने ओन रिस्क में इस शेयर में बने रहिए या फ्रेश एंट्री लेना चाहें so at your own risk आप लोग ले सकते हैं। बाकी मिड टर्म परस्पेक्टिव से 275 प्लस ये जाता हुआ दिख सकता है। सो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching this video.